हमस्कार फ्रेंड सात्वी क्रसुई में आपका हार्डिक स्वागत है क्या आपकी क्रिसपी बिंडी बनाने के कुछ देर बादी उसका कुरकुरापन खतम हो जाता है तो जैसा कि आप देख रहे हैं आवाज सुन रहे हैं लंबे समय तक इसको कुरकुरी क्रिसपी कैसे रखा का सीक्रेट जानने के लिए अंत तक वीडियो में साथ बनाए रखिएगा छोटी छोटी किन्तो बहुती काम की टिप्स के साथ आप और हम मिलकर बनाते हैं क्रिस्पी फ्राय बिंडी इसकी पहली टिप यही है कि जब भी लें क्रिस्पी बिंडी बनानी हो तो बड़ी और लं क्रिस्पी पन नहीं आपाता है इसके लिए आगे पीछे के जिस तरह हम देख रहे हैं काटकर अलग कर लेंगे सब को इसी तरह से साफ कर लेंगे अब लंबाई में पहले दो पीस करेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं और फिर पहले वाले को भी दो पीस में कर देंगे इस हमारी सभी तयार हो चुकी है इनको अच्छी तरह से हिला लेंगे ताकि जितने बीज निकल सके निकल जाए अब बीज को भी आसानी से निकालने के लिए एक ठीप है जिसके निये कि हम एक से दो चम्मच सूजी लेंगे जो की बिंडी काटने के बाद जो मौश्चर आ गया है उसको भी ये सूजी सूख लेगी प्रिस्वी पन लाएगी और तीसरा ये बीज निकालने में हमारी मदद करेगी दो तीन बार हम इसे उपर नीचे करेंगे तो उसे काफी बीज हमारे अलग हो जाएंगे जैसा कि आप देख रहे हैं कितने बीज नीचे आ चुके हैं अब ह हमने कुल दो बड़ी चममच निकाल लिए जो बीज रह गएं अब कुछ रह जाते हैं उसको चाकू से या हाँ से निकाल लेंगे यह सब बीज हमारे निकल चुके हैं फिर भी आपको कोई दीग जाता है तो उसको हाँ से 2-4 निकाल सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं इस यारष में हम कालर के लिए मिलाएंगे हल्दी आधी छोटी चमच लाल मिर्ड पाउडर ठोड़ा इस ऐब स Lemon Newton ँस ऐब भन पॉड़र या अधी बमत्र कर 될 你 le перекस, जीरा और आधी छोटी चमच हम चुर कर लेंगे ताकि इस पर coating अच्छी तरह से हो जाए अब coating करने के लिए दो बड़ी चमच हम corn flour मिला रहे हैं इसमें और मिलाएंगे दो बड़ी चमच इसमें बेसन ये बेसन महीन लेंगे ताकि कोटिंग अच्छी तरह से हो जाए इस पर और नमक अब मिलाएंगे आदी छोटी चमच एक छोटी चमच पहले कर लिया है अभी और हमें एक छोटी चमच और कर लेते हैं अभी अच्छी तरह से कोटिंग हो जा रही है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और दूसी प्लेट में ट्रांसवर करकर इसको पांच मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे फि तरह से मिक्स कर लेंगे अब ये कोटिंग हमारी हो जाएगी अब 5 मिनट से अधिक हम नहीं छोड़ेंगे पुल फ्लेम पर गरम करेंगे जब तक हमारा तेल गरम हो रहा है तब तक बिंडी के लिए हम स्पेशल मसाला तैयार करेंगे जिसके लिए कलर के लिए हमने कश्मीरी जाल मिर्च लिए और छोटा चम्मच कर लेंगे और इसमें एक चम्मच आप्सूर पाूडर ज्या चाटमसाला मिला लेंगे और मिलाएंगे कसूरी मेथी आधी चमच क्रश करके सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब हमारी बनके तयार हो जाएगी तब यह हम मिलाएंगे तो इससे बहुती टेस्ट इनहेंस हो जाएगा अब हमारा तेल भी गरम हो चुका है जो कि हमें तेज पर ही करना है में मीडियम फ्लेम प नहीं तो सारा मसाला भारा जाएगा जैसा कि आप देख रहे हैं एक तरफ से सिख चुकी है अब इनको हम पलट देंगे कुरा होने तक उलट पुलट कर इसी तरह से सेख लेंगे अब जैसा कि देख रहे हैं आप यह हमारी एकदम क्रंची बनके तयार हो गई हैं ट्रांसफ होने तक इसको सेख लेंगे दूसरा बैच भी हमारा तयार हो गया है सबको निकाल लेंगे जैसा कि आप आवास सुन रहे हैं बिल्कुल एकदम क्रंची बनी है अब इसमें हमें लाएंगे इस्पेशल मसाला एक से डेड़ चम्मा जिससे की टेस्ट बहुती बढ़िया हो ज सकते हैं या वैसे भी चाय के संग ये कुरकुरी बिंडी सर्व कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा पसंद आया हो तो लाइक करें अधिक से अधिक शेयर करें चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल आइकोन को हिट करेंगे तो